इस वीडियो में बात करूंगा ignou से Re-Registration Kaise Kare। यदि आप पिछले वर्ष या उसके पिछले वर्ष ignou से एडमिशन ले चुके हैं तो इस बार री एडमिशन कराना आपको अनिवार्य बन जाता है। दोस्तों, परीक्षा देने के लिए अगले सत्र में चले जाते हैं, जिसके लिए आपको Re-Registration का पेमेंट करना जरूरी होता है। यहाँ पर मैं ignou के ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ, जहाँ से Re-Registration का पेज ओपन होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं Re-Registration करने के लिए डेट है 8 मई से 15 जून तक लास्ट डेट है। डेट कुछ भी हो, अभी डेट है तो आप किसी भी सत्र में हो, यदि आप वीडियो बाद में भी देखेंगे, दिसंबर में भी देखेंगे, तो आपको यही प्रोसेस फॉलो करना होगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। Website Hindi के पेज पर आने के बाद में आपको इसको रीड आउट कर लेना है, ignou Re-Registration Kaise Kare। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद में आपको लिंक मिल जाता है। यहाँ पर देखिए ignou Re-Registration करने का, ignou Re-Registration का लिंक मिल जाता है। यदि आप सही में registration करना चाहते हैं तो इस लिंक पर आपको क्लिक करना होगा। इस लिंक पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है। यहाँ से आपको स्क्रॉल डाउन करना है, स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाना है। यहाँ पर देखिए सब कुछ रीड आउट करने के बाद में कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। डिस्क्लेमर को एक्सेप्ट करने के बाद प्रोसीड फॉर Re-Registration के बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए ignou के ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक ओपन हो गया है, जहाँ से आप Re-Registration कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए बताया गया है Re-Registration फॉर जुलाई 2023 सेशन का है। यहाँ पर Re-Registration करने का login पेज ओपन हो जाता है। यदि आप पहले से अकाउंट बना चुके हैं तो यहाँ पर एलिमेंट नंबर दर्ज करना है और यहाँ पर पासवर्ड दर्ज करना है, यहाँ पर कैप्चा दर्ज करना है। लास्ट में आपको login बटन पर क्लिक करके login कर लेना है। यदि आप पहले से registration नहीं किए हैं तो न्यू registration के बटन पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर इंस्ट्रक्शन दिखाई देगा, आपको रीड आउट करना है। इसके बाद यहाँ पर प्रोग्राम सेलेक्ट करना है। जो भी प्रोग्राम है आप सिलेक्ट करेंगे। याद रखिए यह ओडीएल मोड का Re-Registration हो रही है। यहाँ पर आपको अपना नाम दर्ज करना है, पूरा नाम दर्ज कीजिएगा जो आपके आईडी कार्ड में होगा। यहाँ पर एलिमेंट नंबर दर्ज करना है। यहाँ पर आपको इस कैप्चा को देखकर दर्ज करना है। कैप्चा दर्ज करने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए कहा जा रहा है कि आपके ईमेल आईडी पर एक पासवर्ड गया होगा, वन टाइम पासवर्ड। उस वन टाइम पासवर्ड को यानी कि ओटीपी को इस बॉक्स में दर्ज करना है। आगे बढ़ने के लिए सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है। यहाँ पर आपको न्यू पासवर्ड सेट करने के लिए कहा जा रहा है। यहाँ पर आपको नया पासवर्ड दर्ज करना है और यहाँ पर इसी पासवर्ड को कंफर्म कर देना है। पासवर्ड दर्ज करने के लिए आप इस तरह से दर्ज करेंगे, जैसे कि नाम का कोई भी एक अंक इस तरह से दर्ज कर दीजिए, कैपिटल। इसके बाद में और स्मॉल आपको दर्ज करना है। नंबर आपको दर्ज करना है 1 2 3। इसके बाद इस तरह का आपको हच, आपको स्टार इस तरह से दर्ज कर देना है। इस तरह का पासवर्ड आप बना सकते हैं। पासवर्ड दर्ज करने के बाद आपको सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए पासवर्ड सेट हो गया है। यहाँ पर देखिए ग्रिड कह रहा है, login करने के लिए कहा जा रहा है। यहाँ पर आपको एलिमेंट नंबर दर्ज करना है। एलिमेंट नंबर दर्ज करने के बाद पासवर्ड यहाँ पर दर्ज करना है। इस बॉक्स में कैप्चा दर्ज करना है और login बटन पर क्लिक कर देना है।
यहाँ पर देखिए अनाउंसमेंट किया जा रहा है कि यहाँ से आप आसानी से लिंक कर लीजिए आप एबीसी अकाउंट। एबीसी अकाउंट दोस्तों बनाना अनिवार्य है। यदि आप एबीसी अकाउंट बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर देखिए। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, जहां से क्लिक करके आप विजिट कर सकते हैं और इस वीडियो को देख सकते हैं। यहां पर लिंक मैं बाद में करूंगा। सबसे पहले मैं यहां से क्लिक करके एक्टिवेट कर लेता हूं और री रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लेता हूं। आगे बढ़ने के लिए क्लिक here के बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए आपका नाम दिखाई देगा, यहाँ पर लेबल दिखाई देगा, यहाँ पर यह दिखाई देगा कि आप किस सेशन का आप फीस पे कर रहे हैं। तो जुलाई 2022 यहाँ पर लिखा हुआ है। जुलाई 2022 होने का मतलब कि यहाँ पर इसी साल में, इसी मंथ में आपका एडमिशन हुआ था। यहाँ से स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है click here to select course, यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस दिखाई देता है। यहाँ पर देखिए स्टडी मटेरियल के बारे में बताया जा रहा है। यदि आप लेना चाहते हैं घर पर बुक, यानी कि घर पर प्राप्त करना चाहते हैं, तो इसी ऑप्शन पर टिक रहने देंगे, आपको बुक मिल जाएगा आपके एड्रेस पर। यदि आप ऑनलाइन केवल पढ़ना चाहते हैं तो आपको 15% डिस्काउंट मिलेगा, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। इसके नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर देखिए कंपलसरी सब्जेक्ट है, जो भी सब्जेक्ट है आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। एक्स्ट्रा में आपको सब्जेक्ट यहाँ पर चूज करना होगा। तो चलिए मैं इलेक्टिव सब्जेक्ट को चूज कर लेता हूँ। यहाँ पर सिलेक्ट पर क्लिक करता हूँ और यहाँ से कोई सब्जेक्ट चूज कर लेता हूँ। अब देखिए लास्ट में आपको एक और सब्जेक्ट चूज करना होगा पाँचवा नंबर में। यहाँ पर देखिए एडिशनल सब्जेक्ट चूज करने के बाद सेमेस्टर फोर आ जाता है। सेमेस्टर फोर में भी आपको यहाँ से चूज करना है। चूज करने के बाद आपको नीचे जाना है। यहाँ पर सब कुछ सेलेक्ट करने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। कोर्स यदि अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा और यहाँ पर सभी सब्जेक्ट दिखाई देंगे। यहाँ पर टेन सब्जेक्ट है, यह दिखाई देगा। यहाँ से क्रेडिट आप देख सकते हैं कितने क्रेडिट का हुआ है, सेमेस्टर थ्री और फोर। यहाँ से नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और आपको पेमेंट करना है। यहाँ पर देखिए हमें बुक्स नहीं चाहिए था तो यहाँ पर पंद्रह प्रतिशत लेस हो गया है, छः सौ पचहत्तर रुपये। यदि आप छः सौ पचहत्तर रुपये बचाना चाहते हैं तो आप इसको सिलेक्ट करेंगे और इतना आपको बच जाएगा। यदि आप बचाना नहीं चाहते हैं तो आपको पैंतालीस सौ रुपया लगेगा, जो भी आपका यहाँ पर चार्ज होगा वह लगेगा। यहाँ पर देखिए मल्टीपल दो गेटवे मिल जाते हैं पेमेंट करने के लिए। सबसे पहले वाले से आपको पेमेंट करना है ताकि बढ़िया से आपको पेमेंट कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर पे फी गेटवे वन पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए आगे बढ़ने के लिए click here to make payment के बटन पर क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ से देखिए पेमेंट करने के लिए रीडायरेक्ट होता है। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, आप जिससे पेमेंट करना चाहते हैं कर सकते हैं। यहाँ पर मैं कार्ड पेमेंट करने वाला हूँ तो यहाँ पर क्लिक करता हूँ कार्ड पर। यहाँ पर कार्ड नंबर दर्ज करना है, यहाँ पर एक्सपायरी डेट, यहाँ पर सीवीवी नंबर। यदि आप नेक्स्ट बार भी पेमेंट करने के लिए यहाँ पर सेव करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं करना चाहते हैं तो इसी तरह से छोड़ दीजिए।
आगे बढ़ने के लिए आपको पे नाउ के बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर मैं पे विथआउट सेविंग कार्ड पर क्लिक करता हूँ ताकि कार्ड सेव ना हो, मुझे कार्ड सेव नहीं करना है। यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर एक वन टाइम पासवर्ड आएगा, यहाँ पर दर्ज करना है। मेक पेमेंट के बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। यहाँ पर पेमेंट देखिए सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ से रिडायरेक्ट हो जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट पर जहाँ से मैं लॉगिन किया था। यदि आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे इस आइकन पर। यहाँ पर देखिए आइकन है, यहाँ पर आपको री रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर क्लिक करना है re registration history, click here के बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका पेमेंट किए हैं वह स्लिप दिखाई देगा। यहाँ से आपको डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसको डाउनलोड कर सकते हैं प्रिंट बटन पर क्लिक करके। जहाँ पर भी सेव करना चाहते हैं इसे आप सेव कर सकते हैं। पीडीएफ पर क्लिक करता हूँ, सेव कर लेता हूँ। यहाँ पर देखिए कोई नाम देता हूँ। इस तरह से आसानी से आप पेमेंट भुगतान कर सकते हैं। इस वीडियो में बताया हूँ मोबाइल का इस्तेमाल करके ignou का Re-Registration Kaise Kare। इस वीडियो से संबंधित कोई भी सवाल हो, सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में बताएं। मिलते हैं नई वीडियो में, धन्यवाद।